हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए वीवो और सैमसंग की तरफ से दो बहुत ही कमाल के स्मार्टफोन्स लेकर आया हूँ। सैमसंग का Galaxy M55s जो लेटेस्ट लॉन्च हुआ है बीस हज़ार का है, लेकिन सेल में भी अट्ठारह हज़ार का मिल रहा है, और वीवो का T3 5G जो कि आपको जो है दोस्तों अभी सेल में अट्ठारह हज़ार के आसपास ही मिल रहा है, पहले बीस हज़ार था इसका रेट भी। तो इस वीडियो में मैं दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोनों में क्या क्या खूबियाँ हैं, क्या क्या कमियां हैं और आपको दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई सा भी स्मार्टफोन या कुछ भी खरीदना ऑनलाइन तो नीचे डिस्क्रिप्शन में अमेजोन का लिंक है, उससे ज़रूर खरीदिएगा, चैनल का थोड़ा सा बेनिफिट हो जाएगा। Vivo T3 5G को जैसे आप अनबॉक्स करते हैं दोस्तों, सबसे पहले जो है फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर। इसके बाद जो है दोस्तों ये कवर दिया गया है ट्रांसपेरेंट, कुछ यूज़र मैनुअल मिल जाते हैं इस तरीके से, और एक मिलता है दोस्तों व्हाइट कलर में ये कुछ इस तरीके से केबल, जो कि आपको USB to type C cable दी गई है। तो लेंथ और क्वालिटी केबल की काफ़ी अच्छी है, तो केबल काफ़ी बढ़िया दी गई है। और लास्ट में जो है दोस्तों चार्जर भी रखा हुआ मिल जाता है बॉक्स के अंदर, कुछ इस तरीके के लुक में 44 वॉट का, तो 44 वॉट का चार्जर बॉक्स के अंदर मिलता है। ये सारे बॉक्स के कंटेंट्स आपको वीवो के T3 के साथ मिलते हैं दोस्तों। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स काफ़ी सही दिए गए हैं, चार्जर भी सही है, चौवालीस वॉट का है, रेट के हिसाब से ठीक ठाक है। हालांकि आजकल जो है बारह हज़ार में भी आ रहे हैं पैंतालीस वॉट का चार्जर, लेकिन फिर भी सही है, कम से कम है तो सही बॉक्स में। Samsung Galaxy M55s के साथ जो है दोस्तों देखते हैं सेम रेट में क्या क्या मिलता है। तो अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले SIM ejector tool, user manual, cover इसके साथ आपको नहीं दिया गया, अलग से खरीदना पड़ेगा। फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर, फिर आपको मिल जाती है बस ये टाइप सी केबल और कहानी ख़त्म। चार्जर इसके साथ आपको नहीं दिया गया, तो इसके लिए आपको कवर भी खरीदने जाना पड़ेगा और जो है दोस्तों चार्जर भी अलग से खरीदना पड़ेगा। ये चीज़ आपको वीवो के T3 में बहुत बढ़िया मिलती है, पता नहीं सैमसंग के बॉक्स में चार्जर क्यों नहीं आ रहा आजकल। ये चीज़ आपको वीवो में ही बढ़िया मिल जाती है, चार्जर भी है, कवर भी है। डिज़ाइन के बारे में बात करें तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर मेरे पास ये कुछ इस तरीके का कलर है, सिमिलर टाइप के लग रहे हैं दोनों। और इन दोनों फोन्स के अंदर आपको T3 में भी और M55s के अंदर भी, दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है। थोड़ा सा जो है दोस्तों डिज़ाइन की जो क्वालिटी है ना उसमें फ़र्क है। वीवो के T3 के अंदर आपको मिलता है दोस्तों मैट फिनिश में डिज़ाइन प्लास्टिक के टाइप का, तो इस पर जो है स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे, फिंगरप्रिंट्स वगैरह जो है दोस्तों इस पर भी चमकते ही हैं, लेकिन डायमंड कट में डिज़ाइन है। और कैमरे जो है दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स के मतलब सेम टाइप के दिए गए हैं, तीन कैमरे ऊपर से नीचे की तरफ एक ही पैटर्न में, तो ये चीज़ सेम मिल जाती है। लेकिन वीवो के T3 का थोड़ा सा कैमरे का मॉड्यूल का फ़र्क है और इसमें डायमंड कट में डिज़ाइन दिए गए हैं, तो ये चीज़ है इसमें। दूसरी तरफ आपको जो है दोस्तों सैमसंग के अंदर ग्लॉसी फिनिश में डिज़ाइन मिलता है, लाइट की रिफ्लेक्शन काफ़ी अच्छी मिलती है इसमें। कैमरे का मॉड्यूल इस तरीके से दिया गया है, रेनबो इफेक्ट में जो है दोस्तों आपको कलर्स मिल जाते हैं, ऊपर से नीचे की तरफ एक पट्टी टाइप की खींची हुई है, उसके बराबर में आपको जो है दोस्तों पूरा बैक पैनल ग्लॉसी पार्ट में मिलता है और लास्ट वाला पार्ट जो है दोस्तों एक और पट्टी खींची हुई है, ये आपको मिलता है मैट फिनिश में। तो ये जो है दोस्तों सैमसंग के अंदर तीन तीन तरीके के पैटर्न देखने को मिलते हैं। डिज़ाइन वाइज दोस्तों अगर आप मुझसे पूछेंगे तो सैमसंग Galaxy M55 ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि ये लाइट वेट फ़ोन है, बहुत ही हल्का लग रहा है, हाथ में लग नहीं रहा, इतना बड़ा फ़ोन ले रखा है, तो वो चीज़ जो है दोस्तों इसमें बढ़िया मिल जाती है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो T3 के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है और दूसरी तरफ सैमसंग के अंदर आपको दी गई है दोस्तों super AMOLED plus display. 6.67 inches के आसपास जो है साइज मिल जाता है दोनों के अंदर। तो डिस्प्ले का जो साइज है दोनों के अंदर काफ़ी कमाल का और काफ़ी बढ़िया दिया गया है। बाकी जो है दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी भी दोनों के अंदर काफ़ी अच्छी मिलती है, लेकिन रियलिटी में देखते हैं कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा, डिस्प्ले को लेकर कौन सा विनर है।
तो इन दोनों स्मार्टफोन्स के अंदर आपको यूजर इंटरफेस जो है सेटअप हो चुके हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कैसा मिलता है। तो यूजर इंटरफेस दोनों के अंदर आपको इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे दोनों के अंदर आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। तो चलाने में जो है दोस्तों दोनों स्मार्टफोन्स अच्छे तो लगते हैं, लेकिन सैमसंग के अंदर यूआई जो है ज़्यादा बढ़िया है। ये चलाने में और भी बढ़िया लगता है, Features वगैरह इसके ज़्यादा अच्छे लगते हैं क्योंकि इसके अंदर आपको सैमसंग का वन यूआई मिलता है, जो कि मुझे भी पर्सनली काफ़ी अच्छा लगता है। सैमसंग के फ़ोन यूज़ करने में अंदर से काफ़ी बढ़िया लगते हैं। इसके अलावा जो है दोस्तों टी थ्री के अंदर आपको जो है रिफ्रेश रेट जो दिया गया है सैमसंग में जो मिलता है वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको डिस्प्ले में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। तो जो स्मूथनेस है दोनों फोन्स को यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है वो दोनों के अंदर काफ़ी स्मूथ और काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। तो ये चीज़ इसके अंदर आपको जो है दोनों ही के अंदर काफ़ी बढ़िया दी गई है। लेकिन अब बात आती है दोस्तों स्मूथनेस तो दोनों के अंदर अच्छी है और जो है रिफ्रेश रेट भी दोनों के अंदर आपको बराबर दिया गया है, लेकिन क्वालिटी जो है वो किसकी ज़्यादा बढ़िया है तो वो चीज़ मैं आपको करीब से दिखाता हूँ दोस्तों। दोनों स्मार्टफोन्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस पे करके कि आपको क्वालिटी किसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है, क्योंकि साइज़ में और जो है दोस्तों रिफ्रेश रेट को लेकर दोनों स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। तो क्वालिटी का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो चीज़ आपको किसके अंदर ज़्यादा बेटर दी गई है। तो यहाँ पे आपको जो दोस्तों डिस्प्ले के अंदर डिजाइन मिलता है दोनों स्मार्टफोन्स के अंदर मिल जाता है दोस्तों पंच होल कैमरा वाला, कुछ इस तरीके के डिजाइन में आपको दोनों के अंदर डिस्प्ले दी गई है। और एजिस बेजल्स जो है दोनों के अंदर आपको काफ़ी कम दिए गए हैं। थोड़ा सा मुझे सैमसंग की डिस्प्ले का डिजाइन ज़्यादा बेटर लग रहा है और थोड़ा सा ये साइज में भी ज़्यादा बड़ा है, तो हल्का फुल्का डिफरेंस देखने को मिलता है। सैमसंग की डिस्प्ले साइज में डिजाइन में थोड़ी सी ज़्यादा बेटर है। बात करें दोस्तों क्वालिटी की, तो क्वालिटी जो है सैमसंग में भी बढ़िया है, वीवो में भी अच्छी है। थोड़ा सी ब्राइटनेस जो है वीवो की डिस्प्ले की ब्राइटनेस ज़्यादा बढ़िया है, थोड़ी सी ब्राइटनेस में ये ज़्यादा बेटर है। बाकी कलर्स वगैरह में सैमसंग की डिस्प्ले मुझे ज़्यादा बढ़िया लग रही है, थोड़े से कलर्स इसके अंदर आपको ज़्यादा बेटर मिल जाते हैं। तो दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन्स के अंदर अगर देखा जाए तो मुझे डिस्प्ले की क्वालिटी में कलर्स ज़्यादा बढ़िया होने की वजह से जो है सैमसंग ही ज़्यादा बढ़िया लगा और इसके अंदर थोड़ा सा डिज़ाइन भी ज़्यादा बेटर मिल जाता है, साइज़ में भी हल्का फुल्का सा फ़र्क है। तो देखा जाए तो दोनों स्मार्टफोन सही है, इतना बड़ा कोई मेजर दिक्कत नहीं है, लेकिन सैमसंग थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है दोस्तों। तो वीवो के टी थ्री में चार्जर है, ये इसकी खूबी है। और दूसरी चीज़ ये है दोस्तों, मतलब दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन अच्छा मिल जाता है, थोड़ा सा सैमसंग ज़्यादा बढ़िया है क्योंकि इसके अंदर आपको जो है लाइट वेट फ़ोन मिलता ही है। तीसरी चीज़ ये है दोस्तों, इन दोनों फ़ोन्स के अंदर डिस्प्ले की क्वालिटी थोड़ी सी सैमसंग में ज़्यादा बेटर मिल जाती है। इसके अलावा लेफ्ट साइड से देखेंगे यहाँ पे आपको जो है सिम की ट्रे दी गई है सैमसंग के अंदर। वीवो में सिम की ट्रे नीचे की तरफ मिलती है, दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक मिल जाता है दोनों फोन्स में नीचे की तरफ। साइड से आप देखेंगे दोस्तों वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स दिए गए हैं साइडों में दोनों फोन्स में, और फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों के अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर मिल जाता है। तो ये चीज़ भी दोनों के अंदर सेम टाइप की है। ऊपर की साइड से देखेंगे आप दोनों फोन्स को तो यहाँ पे आपको जो है नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है, ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसे टाइप की मिल जाती है। रैम और स्टोरेज की बात करें तो दोनों फोन्स के अंदर आपको आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज दी गई है। तो दोनों के अंदर आपको एट जी बी रैम मिल जाती है, one twenty eight G B internal storage, ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसे टाइप की मिल जाती है। और इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन मिलता है, एंड्रॉइड 14, ये चीज़ आपको दोनों के अंदर काफ़ी कमाल की और सेम टाइप की मिल जाती है। लेटेस्ट वर्जन आपको एंड्रॉइड का दिया गया है।
पाँच हज़ार एमएएच के आसपास दोनों के अंदर आपको बैटरी मिलती है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा। ये चीज़ दोनों की काफ़ी बढ़िया है, लेकिन वीवो के साथ चार्जर बॉक्स में ही है तो ये चीज़ इसमें ज़्यादा अच्छी है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको 50 एमपी मेन कैमरा मिलता है। नंबर से फर्क नहीं पड़ता, नंबर तो सेम है, लेकिन क्वालिटी वाइज जो है ना Vivo T3 ज़्यादा अच्छा है कैमरे को लेकर। इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस कैमरे की ज़्यादा बेटर मिल जाती है, कैमरा इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है, तो ये चीज़ का डिफरेंस है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो प्रोसेसर मिलता है सैमसंग में दिया गया है स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन और टी थ्री के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड। तो परफॉर्मेंस आपको दोनों ही के अंदर काफ़ी तगड़ी मिल जाती है। प्रोसेसर दोनों के अंदर आपको काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, लेकिन थोड़ा Vivo T3 और ज़्यादा बढ़िया दोस्तों आपको मिल जाता है। अगर आपको गेमिंग ज़्यादा करनी है, मल्टीटास्किंग बहुत ही ज़्यादा करनी है, गेमिंग के लिए फ़ोन लेना है तो टी थ्री आपको और ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। इसके अंदर आपको प्रोसेसर और ज़्यादा बेटर दिया गया है इन दोनों फोन्स के कंपेरिजन में। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए दोस्तों अगर आपको जो है फ़ोन का डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो आप Samsung Galaxy M55s खरीदिएगा, ये ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ये हल्का फ़ोन ज़्यादा है, इस वजह से ये ज़्यादा अच्छा है। और जो है दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले बढ़िया चाहिए तो भी सैमसंग लीजिएगा, ये आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा। इसके अंदर आपको मतलब इसके अंदर डिस्प्ले थोड़ी ज़्यादा बेटर मिल जाती है। और यूआई अगर आपको ज़्यादा बढ़िया चाहिए, अंदर से फंक्शंस वगैरह चलाने में फ़ोन अच्छा लगे, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है बहुत सारे लोगों के लिए, बहुत सारी चीज़ें ये चीज़ मैटर करती हैं, तो आप सैमसंग खरीदिएगा, यूआई भी इसका ज़्यादा अच्छा है। तो ज़्यादा बढ़िया यूआई, ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन और ज़्यादा अच्छी जो है दोस्तों इसी के साथ जो है डिस्प्ले के लिए आप सैमसंग खरीदिएगा। लेकिन अगर आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा चाहिए, परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए और चार्जर चाहिए फ़ोन के साथ, तो आप टी थ्री खरीदिएगा। बाकी रैम और स्टोरेज में दोनों एक जैसे हैं, तो ज़्यादातर चीज़ों में जो है दोस्तों दोनों स्मार्टफोन सेम टाइप के आपको मिल जाते हैं। बैटरी भी सेम है, रैम और स्टोरेज भी बराबर दी गई है, लेकिन सैमसंग यूआई डिस्प्ले और जो है दोस्तों डिज़ाइन में बढ़िया है। वीवो आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है कैमरे में, डिस्प्ले में और चार्जर को लेकर। तो दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। अगर आपको वीवो की खूबियाँ पसंद है तो आप इसको ले सकते हैं, परफॉर्मेंस की वजह से फ़ोन लेना है तो इसको ले सकते हैं, ऑलराउंडर टाइप का आपको फ़ोन लेना है दोस्तों तो आप सैमसंग ले सकते हैं। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको दोनों में कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और जो है दोस्तों हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर जरूर कर दीजिए दोस्तों के साथ। कोई सा भी स्मार्टफोन आपको खरीदना है या कोई और अदर गैजेट भी कुछ भी खरीदना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है अमेजॉन का, वहाँ से जरूर खरीदिएगा। चलिए मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।